इकोनॉमी की हमारी है Class सेकंड, ठीक है। और ये जो सेकंड हमारी Class है इसमें हम कुछ टॉपिक्स को आज Cover करेंगे। तो पहला जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा नेशनल इनकम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स, कैसे इसको कैलकुलेट किया जाता है, कौन-कौन से मेथड्स है जिस पर इसको कैलकुलेट करते हैं। सेकंड में हम करेंगे फाइव ईयर प्लान्स को डिस्कस, और फिर हम उसके बाद एक इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे Inflation. तो सबसे पहले तो मुझे बताओ कि ये जो नेशनल इनकम है ये होती क्या है। कल हमने इसको डिस्कस किया था नेशनल इनकम को, और मुझे बताओ कि ये
पूरी जो गुड्स एंड सर्विसेज की साइकिल होती है कि उनका मार्केट में इंट्रोड्यूस होने से लेकर मतलब रॉ मटेरियल से लेकर आगे तक पूरा उनका जो साइकिल होएगी वो होती है नेशनल इनकम।
ओके
उससे जो जनरेट होगा मतलब मनी।
ओके, तो मतलब total income generated by the residents in a year, ये होगी आपकी नेशनल इनकम, ठीक है। और इसके साथ में हमने एक टर्म और पढ़ी थी कल जीडीपी की। जीडीपी की हमने बात की थी कि जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज एक साल के अंदर in a given territory produced होते हैं उनको कहते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। और जब हम ग्रॉस की बात कर रहे हैं यहाँ पर तो हम डेप्रिसिएशन को इंक्लूड करते हैं, ठीक है, और सब्सिडीज को ऐड करते हैं, ठीक है। ये बेसिक हमने डिस्कस किया था। अभी नेशनल इनकम को कैलकुलेट कैसे किया जाता है, कैसे हमें पता चलेगा कि कितनी हमारी जो है वो नेशनल इनकम है, कैलकुलेशन कैसी होती है। तो पहला जो तरीका है उसको कहते हैं इनकम मेथड। कि सीधी सी बात है कि जिसकी जितनी इनकम है उसके बिहाफ पे उसको कैलकुलेट कर लो और उससे जो है वो आपकी नेशनल इनकम निकल जाएगी। इनकम में वेजेस, प्रॉफिट, इंटरेस्ट और रेंट, ये चार इंक्लूड होते हैं। Wages plus profit plus interest और प्लस रेंट, इन सबको कैलकुलेट करके जो है वो एक इनकम मेथड के थ्रू जो है वो नेशनल इनकम को कैलकुलेट किया जा सकता है, पहला मेथड। Then उसके बाद दूसरा जो मेथड होता है वो होता है production method.
Sir fourth क्या पैरामीटर है?
Rent, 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 rent,
Wages, profit, rent and अच्छा इंटरेस्ट भी तो है, हाँ।
interest plus rent.
ठीक है सर।
जो प्रोडक्शन मेथड है, सेकंड मेथड, इसमें क्या होता है कि जितनी भी जो एग्रीगेट जो वैल्यू होती है ना पूरी की पूरी, उसको कैलकुलेट किया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल रॉ मटेरियल से लेकर मार्केट तक पहुँचने तक जितना भी पैसा जो है वो आपने किसी भी प्रोडक्ट को बनाने के लिए लगाया उसको कैलकुलेट किया जाता है प्रोडक्शन में। जैसे फॉर एग्जांपल की कोई पेन है, ठीक है, और उस पेन की जो कॉस्ट है वो ओवरऑल किस तरह से कैलकुलेट डिसाइड की जाएगी, किस तरह से उसको ऐड किया जाएगा। तो उसमें कहा कि दो रुपये का रॉ मटेरियल आया, दो रुपये का प्लास्टिक बना, दो रुपये की उसमें इंक डाली, फिर उसके ऊपर जो टैक्स जो है वो आपका प्रोडक्शन लेवल पर हुआ वो, फिर सब्सिडीज वगैरह इंक्लूड करके, then उसके बाद टैक्स पेमेंट इंक्लूड करके और फाइनली पेन जो है वो दस रुपये का मार्केट में आ गया। तो ये जितना भी टोटल इसको ऐड किया जा रहा है इसको कहते हैं प्रोडक्शन मेथड इनकम कैलकुलेट करने के लिए। Then उसके बाद थर्ड आता है एक्सपेंडिचर मेथड। एक्सपेंडिचर मेथड में यह होता है कि कितना जो आपके कंज्यूम का जो आप फाइनल कंजप्शन अगर हम इसके बात करें कि कितना पैसा हम लोग स्पेंड कर रहे हैं एक हाउस होल्ड लेवल पर, एक फर्म लेवल पर, उसको बोलते हैं एक्सपेंडिचर मेथड। कि लाइक मेरे पास पैसा है, ठीक है, और मैं कितना खर्च कर रहा हूं, तो उससे भी कैलकुलेट किया जा सकता है कि अच्छा मैंने इतना यहाँ खर्च किया, इतना यहाँ खर्च किया, उनको जो है वो आप पूरा कैलकुलेट करोगे तो उससे भी जो है वो आपका नेशनल इनकम कैलकुलेट की जा सकती है। तो ये तीन बेसिक जो है वो पैरामीटर्स है जिसके बिहाफ पे जो है वो नेशनल इनकम को कैलकुलेट किया जाता है। अब इसके बाद जो दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारे पास आता है वो आता है इसी में ही कि चैलेंजेस क्या-क्या होते हैं, फिर हमारी जो नेशनल इनकम है उसके साथ क्या-क्या चैलेंजेस जो है वो एसोसिएटेड है। तो सबसे पहला तो ये याद रखना कि डाटा कलेक्शन, अभी इनकम आपको एग्जैक्ट कोई बताता नहीं है जैसा अभी रियलिटी होती है, ठीक है। तो ये यहाँ यहाँ से जो कंसर्न रहता है वो डाटा से रहता है कि आप कितना जो करेक्ट या जो है वो पूरा का पूरा एक्यूरेट डाटा प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये होता है कि पैरेलल इकोनॉमी भी यहाँ पर एक रन होती है, मतलब जिसको ब्लैक मार्केट कहते हैं। लोग टैक्स से बचने के लिए अपने इनकम को कम शो करते हैं और बाकी जितना होता है वो पैरेलल रन करता है, जिसको ब्लैक मार्केट कहा गया है। तो ये भी एक चैलेंज रहता है नेशनल इनकम कैलकुलेशन से रिलेटेड। थर्ड पे जो चैलेंज रहता है वो ये रहता है कि गवर्नमेंट के मेजर्स, लाइक जैसे डीमोनेटाइजेशन सरकार ने की थी, तो उससे बहुत सारे लोगों का जो है वो इनकम पर इफेक्ट पड़ा था, चाहे वो पॉजिटिव इंपैक्ट हो चाहे वो नेगेटिव इंपैक्ट हो, लेकिन पड़ा था। तो उसकी वजह से भी जो है वो आपका नेशनल इनकम में जो है वो थोड़े से चैलेंजेस देखे गए हैं। तो ये कुछ बेसिक कारण है जिसकी वजह से जो है वो आपका नेशनल इनकम पर थोड़ा सा इफेक्ट पड़ता है। क्लियर, ये समझ आ गया?
सर फर्स्ट चैलेंज क्या बताया आपने?
फर्स्ट चैलेंज है जो डाटा कलेक्शन।
अच्छा।
हाँ, जब
कैसे मतलब सर अ, कि कितना कैलकुलेशन हुआ वही नहीं प्रॉपरली आया?
प्रॉपरली एग्जैक्ट डाटा कलेक्शन नहीं है।
ओके।
क्लियर, ये समझ आ गया?
जी।
इसके बाद एक टॉपिक आता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, मतलब ये एग्जाम में पूछ काफ़ी चांसेस रहते हैं, क्वेश्चन यहाँ से एग्जाम में बन जाते हैं, वो है Inflation. क्या होती है inflation? What do you understand by inflation?
Sir कितनी तेजी से किसी भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ रहा है एक पर्टिकुलर टाइम में। जैसे अभी फूड Inflation बहुत ज्यादा न्यूज में था।
बिल्कुल, that means rise in prices of goods and services, कि जो गुड्स एंड सर्विसेज है, Inflation टॉपिक हम पढ़ रहे हैं और इसमें जो है कि जितना भी जो आपका राइज हो रहा है गुड्स और सर्विसेज में, उनके प्राइजेस में जो है वो राइज हो रहा है, उसको कहते हैं inflation. Simple clear definition. Rudali ma'am समझ आ गई Inflation की डेफिनेशन?
हाँ जी सर।
Inflation मतलब महँगाई, और इसमें बेसिक जो आपको याद रखना है वो यही कि Inflation मतलब जब प्राइस हाई हो रहे हैं। इसके अपोजिट एक टर्म होते हैं डिफ्लेशन। डिफ्लेशन जो टर्म अप्लाई होती है वो तब अप्लाई होती है जब प्राइस जो है वो कम हो रहे हैं। जब प्राइस क्या हो रहे हैं, कम हो रहे हैं। ये टर्म्स बिल्कुल ध्यान से याद करना जो इनका आपके Inflation के साथ लिंक कर रही है। एक टर्म अप्लाई होती है डिसइन्फ्लेशन। डिसइन्फ्लेशन का मतलब क्या, अब देखो डिसइन्फ्लेशन, डिस लग रहा है तो मतलब Inflation कम हो रही है, लेकिन उतनी कम नहीं हुई, अभी भी पॉजिटिव Inflation ही है। तो डिसइन्फ्लेशन को पॉजिटिव Inflation भी कहा गया है कि महँगाई कम तो हो रही है लेकिन अभी भी बहुत ज्यादा है। जो Inflation का रेट है वो कम हुआ है, नो डाउट एक्सेप्टेड, बट लेकिन अभी भी पॉजिटिव जो है वो Inflation है, अभी भी वो उतना कम नहीं हुआ जितना चाहिए। क्लियर?
सर आप पॉजिटिव Inflation वर्ड यूज कर रहे हो, मतलब कि इसका कुछ ऐसा रिलेशन भी है कि मतलब ये जैसे कई बार होता है ना कि inflation is for the good.
वो भी अभी डिस्कस करेंगे आगे, वो कैसे एक्चुअल में क्या हुआ कि मान लीजिए Inflation का जो रेट है वो टेन परसेंट पहुँच गया, अब ये बहुत ज्यादा हो गया, डबल डिजिट शुरू हो गया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, विद इन वन मंथ ये कम होकर सात पे पहुँच गया, लेकिन नॉर्मल कितना था, चार, चार तो नॉर्मल है, लेकिन अभी भी ये नॉर्मल से तीन परसेंट हाई है।
ठीक है।
तो इसको कहते हैं कि डिस डिसइन्फ्लेशन तो हुई है लेकिन अभी भी वो स्टिल हाई चल रही है।
रिमेन पॉजिटिव कि अभी भी Inflation है। उसके बाद एक टर्म आती है यहाँ पे जो अप्लाई होती है, वो होती है रिफ्लेशन। टर्म्स ना डायरेक्ट एग्जाम में आती है। रिफ्लेशन, री मतलब दोबारा से, जैसे सात तक पहुँचा था फिर से अगेन दस हो गया, और दस नहीं हुआ फिर इस बार चल के जो वो ट्वेल्व हो गया, तो इसको बोलते हैं री Inflation कि एक बार महँगाई कम हुई थी थोड़ी सी लेकिन फिर से ज्यादा हो गई। ये समझ आ गया?
सर पर होती Inflation में ही है।
हाँ जी। इसके बाद एक टर्म आती है, वो आती है स्टैगफ्लेशन।
अच्छा।
स्टैगफ्लेशन में क्या होता है, अब यहाँ पे वो कंसेप्ट आता है, यहाँ पे ये कहा गया है कि इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट, पहला पॉइंट आता है कि Inflation बहुत हाई है, inflation high, high inflation, economic growth slow, लेकिन अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा। अब इस चीज को कैसे समझा जा सकता है, जब हाई Inflation होगी तो मतलब क्या है, इंटरेस्ट रेट बहुत ज्यादा आए। हाई Inflation मतलब ऑलरेडी अगर इन्वेस्टमेंट करनी है तो नॉर्मल से ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा। जब नॉर्मल से ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा तो क्या इन्वेस्टमेंट होगी?
नहीं।
नहीं। तो मतलब क्या है कि नई जॉब्स नहीं क्रिएट होगी, इकोनॉमिक ग्रोथ होगी,
मतलब कम हो जाएगी।
कम हो जाएगी इकोनॉमिक ग्रोथ। जब इकोनॉमिक ग्रोथ कम हो गई, नई जॉब्स क्रिएट नहीं हो रही, तो क्या होगा, अनएम्प्लॉयमेंट हाई होगी। तो इसको बोलते हैं स्टैगफ्लेशन। स्टैग मतलब कि इकोनॉमी जो है वो स्टैग्नेंट हो रही है, लेकिन Inflation और अनएम्प्लॉयमेंट दोनों हाई है। Slow economic growth and high unemployment, ये टर्म एग्जाम में पूछने वाली है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। Then इसके बाद दूसरी आती है स्क्यू Inflation. स्क्यू, स्क्यू का मतलब क्या होता है?
मुझे नहीं पता हिंदी में सही लिखा होगा या नहीं, पर कुछ जब कुछ जो आपके ये प्राइजेस होते हैं, आइटम्स होते हैं, उनके प्राइस इंक्रीज होते हैं। जैसे अभी आजकल हमने देखा था कि जो फूड क्रॉप्स थी उनके प्राइजेस बहुत हाई थे, टमाटर प्याज वगैरह के प्राइजेस बहुत ज़्यादा थे। तो ये थोड़े समय के लिए रहते हैं, ठीक है, और इनको कहते हैं स्क्यूफ्लेशन। ये जो टर्म यूज की जाती है यहाँ पर वो की जाती है स्क्यूफ्लेशन कि कुछ आइटम्स के प्राइजेस ही जो है वो बहुत हाई हुए हैं, बाकी के नॉर्मल है। क्लियर? ये समझ आई टर्म?
हाँ जी सर।
इसके बाद ये वो टर्म्स हैं जो एग्जाम में ना डायरेक्ट पूछी जाती है। वैसे तो देखो Inflation को डिमांड पुल कॉस्ट पुल करके पढ़ाना पड़ता है, लेकिन अभी वो ट्रेंड चला गया। अब हम थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करेंगे, हम डायरेक्ट टर्म्स को समझेंगे, क्योंकि डिमांड से तो पता है हमें कि अगर किसी चीज की डिमांड बढ़ती है तो जनरली बात है प्राइस भी बढ़ता है, अगर किसी की डिमांड नहीं है तो उसका प्राइस भी नहीं होगा, ऐसा होता है। ये क्लियर है ना
हाँ जी।
हरलीन मैम? ये समझ आया डिमांड फैक्टर?
हाँ जी। हाँ जी सर।
कि अगर डिमांड है तो प्राइस भी बढ़ेगा, अगर डिमांड नहीं है तो प्राइस भी नहीं। अब अब मान लीजिए बरस,
पर सर अगर सप्लाई भी बढ़ गई।
रुको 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 रुको, यही तो यही तो नेक्स्ट हमारा है <laughs> टॉपिक है। अब देखो, अब बारिश हो रही है, ठीक है, आजकल मानसून चली है, तो अम्ब्रेला की डिमांड बहुत ज्यादा है, तो प्राइस भी ज्यादा है,
हाँ जी।
ठीक है। लेकिन अब होता क्या है कि अम्ब्रेला की डिमांड बहुत ज्यादा है और कोई प्रोडक्ट, कोई जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर में रुकावट आ गई। जैसे मान लीजिए कि अम्ब्रेला का कोई ट्रक आ रहा था जिसमें बहुत सारे छाते आ रहे थे, और वो छाता जो है छाते आ रहे थे तो वो ट्रक जो है वो कहीं पे फंस गया, वो नहीं पहुँच पाया, और ऐसे वो एक ट्रक नहीं पहुँचा, सौ ट्रक फंस गए। तो मतलब किसी एक सिटी में जो है वो अम्ब्रेलास पहुँच ही नहीं पा रहे। अब वहाँ पे जो लोग, वहाँ पे जो दुकानदार थे, उनके पास जितने अम्ब्रेलास थे, तो क्या वो उसका प्राइस कम करेंगे या ज्यादा करेंगे?
ज़्यादा।
ज्यादा करेंगे सर।
ज्यादा करेंगे, तो वो भी सोचेंगे कि प्रॉफिट अर्न किया जाए। तो इसको भी बोलते हैं बोटलनेक Inflation, इसको बोलते हैं बोटलनेक Inflation, कि किसी कारण की वजह से सप्लाई रुक गई और उसकी वजह से जो प्राइस हाई हो गए।
अच्छा।
Then उसके बाद एक और Inflation आती है डिमांड के साथ, वो होते हैं कॉस्ट। मतलब जो प्रोडक्शन लेवल तक की, पहले जो है अगर आप देखोगे जो बटर बाइट वाले बिस्किट होते थे वो बीस रुपए के मिल जाते थे, ठीक है। अभी क्या है उसमें प्रोडक्शन कॉस्ट पे जो है वो प्राइस इंटरेस्ट ज्यादा लगने लग गया, तो अब प्रोडक्शन कॉस्ट ही उसकी जो है वो थर्टी रुपीज हो गई और अभी मार्केट वैल्यू उसकी थर्टी फाइव हो गई। तो मतलब क्या है कि जब आपके पास रॉ मटेरियल में लाइक वेजेस आपने इंक्रीज करी, आपको इंटरेस्ट ज्यादा पे करना पड़ रहा है, आपको रॉ मटेरियल के लिए ज्यादा करना पड़ रहा है, खर्चा करना पड़ रहा है, ज्यादा हो रहा है, तो वहाँ पर भी जो कॉस्ट की वजह से प्राइस रेज होगा, तो फाइनली जो आपका फाइनल मार्केट प्राइस होगा उसमें भी हमें जो है वो प्राइस इंक्रीज देखने को मिलता है। ये दोनों ही क्लियर हो गया।
तो फिर से समझाना जरा पोस्ट वाला।
देखो कॉस्ट वाला बहुत सिंपल क्लियर है, हमें पता है कि प्रोडक्शन में हमें रॉ मटेरियल चाहिए, ठीक है, नॉर्मली समझो रॉ मटेरियल चाहिए, लेबर चाहिए, कैपिटल चाहिए और लैंड चाहिए। अब होता क्या है यहाँ पे केस में क्या बनता है कि ये सब का प्राइस हाई हो गया। फॉर एग्जाम्पल कि जो आपका रॉ मटेरियल है पहले वो दस रुपए का मिलता था लेकिन अब वो बीस रुपए का मिल रहा है। वहीं लेबर को पहले पंद्रह रुपए देने पड़ते थे, अब पच्चीस रुपए देने पड़ रहे हैं। वही कैपिटल इन्वेस्टमेंट पहले पचास रुपए थी, अब सौ रुपए हो गई। लैंड का रेंट पहले तीस रुपए था, अब पचास रुपए हो गया। तो उससे क्या हुआ कि यहाँ पर प्राइस हाई हो गया, मतलब यहाँ पर ज्यादा इन्वेस्ट करना पड़ रहा है। तो अब कोई भी अगर जो आपका कंपनी है या कोई भी जो आपका इंडस्ट्री है उसको जो है वो फाइनल जो अपना प्रॉफिट भी देखना है और ये सब का खर्चा भी निकालना है, तो वो फाइनली हम देखते हैं वो भी जो है वो अपने प्रोडक्ट का जो है वो प्राइस रेज करेगा, वो इन सबको टोटल कैलकुलेट करेगा और अप्रोक्सीमेटली 150 के अराउंड बन जाएगा। तो फिर इससे क्या होगा कि प्राइस भी हाई हो गया।
Okay sir.
ये क्लियर?
हाँ जी।
अब इसके बाद आता है नेक्स्ट टर्म आता है क्रीपिंग Inflation. ये आती है टर्म्स एग्जाम में, creeping inflation,
sir इस कॉस्ट वाले की भी कोई नाम है, मतलब कोई टर्म है जो आपने कॉस्ट पुल, अच्छा ठीक है।
cost pull inflation, demand pull inflation, cost pull inflation, creeping inflation.
creeping है ना।
Creep का मतलब क्या होता है? क्रीपिंग Inflation का मतलब हो गया कि माइल्ड इंक्रीज, माइल्ड इंक्रीज इस तरह से थ्रू आउट ईयर Inflation इस तरह से चलेगी, कभी इंक्रीज हो रही है, कभी डिक्रीज हो रही है, इंक्रीज हो रही है, डिक्रीज हो रही है, इसको बोलते हैं क्रीपिंग Inflation.
सर धीरे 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 धीरे।
और जनरली ऐसी Inflation थ्री परसेंट से कम रहती है।
टर्म्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझना। इसके बाद नेक्स्ट आती है ट्रोटिंग Inflation। ट्रोटिंग Inflation का मतलब होता है कि जब Inflation तीन परसेंट से लेकर दस परसेंट के बीच में है, तीन परसेंट से लेकर दस परसेंट तक के बीच में जो Inflation होगी उसको जो है वो ट्रोटिंग Inflation कहा जाता है। अब इसमें जो फैक्टर आता है, ठीक है, वो ये आता है कि अगर इसको कंट्रोल नहीं किया गया तो बहुत चैलेंज आ जाएगा। मतलब यहां पर सरकार के पास ऑप्शन होते हैं कि वो जो है वो क्या कर सकता है, कंट्रोल कर सकता है। क्लियर? सिंपल याद रखना कि ट्रोटिंग Inflation क्या होती है, तीन से लेकर दस के बीच में अगर Inflation रह रही है तो उसको ट्रोटिंग Inflation कहा जाता है। अगर इसको नहीं कंट्रोल किया गया तो बहुत डेंजरस हो सकता है, पर सरकार यहां पर काफी मेजर्स लेती है कंट्रोल करने के। इसके बाद ये टर्म एग्जाम में एक बार आ रखी है, galloping Inflation, G L A double G A double L O P I N G. ये जो Inflation होती है ग्लोपिंग Inflation, इसका मतलब ये हो गया कि डबल डिजिट Inflation, मतलब दस परसेंट से ऊपर Inflation चल रही है। जब डबल डिजिट में Inflation है, दस परसेंट से ऊपर Inflation है, तो उस केस में मनी की वैल्यू खत्म हो जाएगी, खत्म होनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि इतना मैं इतना इतनी महंगाई होगी लोग सामान ही नहीं खरीदेंगे। तो जब लोग सामान नहीं खरीदेंगे that means economic जो साइकिल है वो नहीं चलेगा। साइकिल नहीं चलेगा तो ग्रोथ नहीं होगी, तो इकोनॉमिक ग्रोथ रुक जाएगी। तो इसको कहते हैं ग्लोपिंग Inflation। Then इसके बाद एक टर्म और अप्लाई होती है, वो होती है हाइपर Inflation। क्या होती है हाइपर Inflation? Inflation में हाइपर वर्ड जोड़ दो, तुम इतने हाइपर हो रहे हो, हम ऐसा कहते हैं ना, इतना हाइपर नहीं होना चाहिए, तो मतलब खुद ही से कंट्रोल हट जाना, ऐसा होता है ना।
बड़ी ज़्यादा। हाँ जी सर।
तो इकोनॉमी में भी यहां पर कहा गया है आउट ऑफ कंट्रोल, अब कुछ किया ही नहीं जा सकता।
उसको बोलते हैं हाइपर Inflation. ये क्लियर हो गया? यहाँ तक की टर्म में कोई डाउट?
हाँ जी।
अब उसके बाद जो अदर टर्म,
सर बॉटलनेक और डिमांड पुल अलग अलग थे ना कि मतलब सेम में ही आएँगे?
हाँ जी, डिमांड पुल Inflation अलग होती है।
उसमें सप्लाई।
डिमांड मतलब जब डिमांड जनरेट हो रही है। कॉस्ट पुल में क्या होता है, प्राइस इंक्रीज हो रहा है रॉ मटेरियल से लेकर सबका, तो उससे इंक्रीज हो रहा है। डिमांड कम ज्यादा होती है, उसके ऊपर बेस्ड Inflation जो होती है वो डिमांड पुल Inflation में काउंट होती है।
अच्छा।
अब ये अभी अभी टर्म्स आगे आगे और इवॉल्व होती जाएगी तो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी। एक होती है स्ट्रक्चरल Inflation। स्ट्रक्चरल Inflation, ये जो स्ट्रक्चरल स्ट्रक्चर क्या हुआ, इकोनॉमी का पूरा का पूरा सिस्टम साइकिल, वो स्ट्रक्चर हो गया पूरा का पूरा, जिसमें हम प्रोडक्शन, जिसमें हम इंटरेस्ट, जिसमें हम मार्केट, इन सब की बात करते हैं। ये पूरा का पूरा इकोनॉमी का स्ट्रक्चर हो गया। एक इकोनॉमी में क्या क्या इंक्लूड होता है कि जहाँ पर हम प्रोडक्ट को बेचते हैं, जहाँ पे प्रोडक्ट बनता है, और जहाँ पे प्रोडक्ट के ऊपर टैक्स लगता है, और जहाँ पे लोग प्रोडक्ट खरीदते हैं। बेसिक इकोनॉमी का तो यही कंसेप्ट है। अब इस पूरे को पूरे बोलते हैं स्ट्रक्चर। अब अगर इस स्ट्रक्चर में कोई भी गड़बड़ होती है, ठीक है, कुछ भी, तो उसको क्या, उसको और उसकी वजह से Inflation होती है, उसको कहते हैं स्ट्रक्चरल Inflation. इसको एक एग्जांपल के फॉर्म में समझते हैं कि जैसे मान लीजिए फूड इन्फ्ले, जो आपका फूड Inflation हुआ था 2008 में, और ये तब होता है जब हमारी इकोनॉमी जो है वो क्रैश होनी शुरू हो जाती है। हाइपर Inflation हुई, चीजें कंट्रोल में नहीं रही, बिल्कुल भी नहीं, तो स्ट्रक्चरल क्राइसिस आ गई इकोनॉमी में, तो उसकी वजह से जो प्राइसेस इंक्रीज हो रहे हैं, ठीक है, और ज्यादा जो है वो आपका Inflation हो रही है, उसको कहा जाता है स्ट्रक्चरल Inflation. और जब ये होता है तो उसके बाद फाइनली यहाँ पर क्या होता है, रिफॉर्म्स की डिमांड की जाती है कि सारा कुछ रिफॉर्म्स किया जाएगा। जैसे ऑयल क्राइसिस हो गया, या अगर वॉर हो गई कोई भी, तो ऑयल क्राइसिस जब हुए थे तो उसके बाद 1970s में जब ऑयल क्राइसिस हुए थे तो उसके बाद पूरा स्ट्रक्चरल क्राइसिस आ गए थे कि महँगाई जो है वो आसमान छू रही थी, तो फिर सारा स्ट्रक्चर को दोबारा रीसेट किया गया। ये क्लियर हो गया। इसके बाद एक, एक टर्म आते हैं कोर Inflation.
हाँ जी।
बोलोगे Inflation की टर्म्स ही खत्म नहीं हो रही है। तो ये जो कोर Inflation होती है, इसको अगर और अच्छे तरीके से बहुत इजी वे में समझे, कोर क्या होता है, बिल्कुल बेसिक, जब बेसिक लेवल पर Inflation हो रही है तो उसको कहते हैं कोर Inflation. ये समझ आया?
नहीं, कोर Inflation.
सर बेसिक Level मतलब?
फ़ूड और फ्यूल, फ़ूड और फ्यूल, इन दोनों को बाहर निकाल दो। फ़ूड और फ्यूल इन दोनों को बाहर निकाल दो, उसके बाद जितने भी जो आपके प्रोडक्ट्स या सर्विसेज बचती है उसमें अगर Inflation हो रही है तो उसको कहते हैं कोर Inflation. ये लॉन्ग टर्म भी हो सकती है और शॉर्ट टर्म भी हो सकती है। बेसिक है कोर। कोर क्या होते हैं? जैसे देखो इंडस्ट्री कोर सेक्टर है, ठीक है, सीमेंट कोर कोर सेक्टर है। जब हमारी इकोनॉमी के जो कोर सेक्टर्स है उसमें जब Inflation हो रही है तो उसको जो है वो आप क्या कहते हैं? कोर Inflation कहते हैं। और इसमें हम फूड और फ्यूल को नहीं इंक्लूड करते। Then दूसरी जो टर्म आती है वो आती है हेडलाइन Inflation. हेडलाइन Inflation में हम क्या करते हैं, फूड और साथ में फ्यूल इन दोनों को भी ऐड करते हैं। हेडलाइन मतलब जो सुर्खियों में रहती है। ये किस वजह से हो सकती है? अगर मान लीजिए सप्लाई कम हो गई, जैसे फूड की Inflation की अगर हम बात करें तो जनरली अगर आप देखते हो कि अगर जैसे अभी जो चला था ये क्राइसिस की जो टमाटर है, अभी जब तक जो है वो बाहरली स्टेट से टमाटर हिमाचल में नहीं आ रहा था तो प्राइसेस बहुत हाई हो गए थे। लेकिन जैसे ही वो वहाँ बाहरली स्टेट्स का टमाटर जो है वो हिमाचल में आना शुरू हुआ, प्राइस स्टेबल होने लगे। तो इसको कहते हैं हेडलाइन Inflation कि कुछ टाइम के लिए थी, टेम्पररी थी, और इसमें फूड और फ्यूल दोनों को इंक्लूड किया जाता है। फ्यूल का इसमें कैसे, पेट्रोलियम के प्राइसेस, कोल और पेट्रोलियम के प्राइसेस इंटरनेशनल मार्केट के ऊपर डिपेंड करते हैं और थोड़े समय के लिए होते हैं। अगर वहाँ पर कम हो रहे हैं तो यहाँ भी कम होंगे, अगर वहाँ इंक्रीज हो रहे हैं इंटरनेशनल लेवल पर तो यहाँ पर भी इंक्रीज होंगे। ये दो बेसिक टर्म्स है, बहुत ज्यादा हाई लेवल पर चल जाते हैं लेकिन एग्जाम में पूछी भी जा सकती है।
अब जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो आता है कि मेजर कैसे किया जाता है Inflation को। Inflation की मेजरमेंट आप किस तरह से करोगे? तो पहला आता है wholesale price index. Wholesale price index. अब आपको क्वेश्चन कैसे याद रखना है कि यहाँ से क्वेश्चन कैसे बन सकता है। होलसेल का मतलब क्या हो गया? सुना है ना नाम, ये यार ये होलसेल लेवल पर वो सामान बेच रहा है इसलिए सस्ता मिलेगा,
हाँ जी।
ऐसा होता है? आप दोनों
हाँ जी।
हाँ जी।
को तो बहुत अच्छे से पता होगा, हरलीन दी और रुडाली मैम।
हाँ जी।
हाँ जी।
तो ये जो फैक्टर है इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पे होलसेल पे याद रखना सिर्फ गुड्स इंक्लूड होते हैं, only goods not services. Wholesale पे सिर्फ गुड्स इंक्लूड होते हैं, not services. और कैलकुलेट कर, कैसे करते हैं होलसेल प्राइस इंडेक्स को, इसके लिए हमने एक बेस ईयर रखा है 2011-12, जिसके बिहाफ पे जो है वो पूरा इसको कैलकुलेट किया जाता है। और ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजरी का मेन इंपॉर्टेंट रोल जो है वो इसमें रहता है। मतलब इसकी जो, जो आपका डब्ल्यू पी आई है इसको पब्लिश करता है office of economic advisory. Wholesale price index, it include only goods not services and published by the office of economic advisory and with base year. इसका जो बेस ईयर है वो है 2011-12। और ये जो डिपार्टमेंट है, मतलब पूरा का पूरा जो सिस्टम वर्क करता है वो ministry of commerce and industry के अंडर आता है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि होलसेल प्राइस इंडेक्स को कौन रिलीज करता है। अब प्रीवियस ईयर दो टर्म्स हम पढ़ेंगे, एक सीपीआई और डब्ल्यूपीआई, दोनों एग्जाम में पूछे गए हैं। इसमें सर्विसेज में क्या इंक्लूड होगा, लाइक जैसे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट हो गया या कंस्ट्रक्शन हो गया, ये सब जो है वो यहाँ पर नहीं इंक्लूड होगा। होलसेल का मतलब क्या होगा कि अभी प्रोडक्ट मार्केट में पहुँचा है या नहीं पहुँचा है। होलसेलर्स कौन होते हैं
सर जो बल्क में गुड्स प्रोवाइड कराते हैं।
मार्केट में?
हाँ जी।
शॉपकीपर्स को, जो शॉपकीपर डायरेक्ट कंपनी के पास थोड़ी ना जाएगा, वो जाएगा होलसेलर के पास। होलसेलर कनेक्ट होगा कंपनी के साथ।
ऐसा होता है ना? तो मतलब तो मतलब कि होलसेल लेवल तक प्रोडक्ट मार्केट में नहीं आया।
हाँ जी।
प्रोडक्ट मार्केट में तभी आएगा जब वो दुकान में होगा। तो यहाँ पर ये याद रखना कि इसमें एक तो आपका सर्विसेज इंक्लूड नहीं होती है, ये क्लियर हो गया। और बेस ईयर तो बहुत इंपॉर्टेंट है इसका याद रखने के लिए। देन उसके बाद नेक्स्ट आता है CPI, consumer price index. Consumer की बात की जा रही है, कौ-, कौन होता है कंज्यूमर? हम लोग। यहाँ पर गुड्स और सर्विसेज दोनों इंक्लूड की गई है।
हाँ जी।
यहाँ पर हम लोग, हम लोग जो खरीद रहे हैं वो भी और सर्विसेज भी। अब इससे कैसे पता चलेगा कि Inflation हो रही है नहीं हो रही है? सवाल ये है, हम लोग सामान खरीद रहे हैं, इसे कैसे पता चलेगा कि Inflation हो रही है नहीं हो रही है? रुडाली मैम बताओ। पहला पॉइंट, प्राइस। पहले एक प्रोडक्ट था, उसका प्राइस था पचास रुपए, तो सब खरीद रहे थे, लेकिन अब उसका प्राइस हो गया एक सौ पचास रुपए। सेम प्रोडक्ट, सेम उसका जो वैल्यू, सब कुछ सेम, लेकिन बस प्राइस इंक्रीज हो गया एक सौ पचास। तो अब क्या खरीदेंगे?
नो सर, कम लोग खरीदेंगे जिनके पास ज्यादा पैसे होंगे।
तो इससे भी पता चलता है कि मार्केट में कुछ ना कुछ फ्लक्चुएशन हुई, तो मतलब वहाँ Inflation है, वहाँ कोई ना कोई दिक्कत है।
हाँ जी।
Similar as it is with services, कि मान लीजिए कोई सर्विस अभी हमें अवेलेबल हो रही थी हंड्रेड रुपीज में, लेकिन अब वही सर्विस हमें प्रोवाइड हो रही है वन थाउजेंड में, तो हम लेंगे?
नो सर।
तो इसका मतलब ही क्या हो गया कि Inflation यहां से इस तरह से पता चलता है। और इसको कैलकुलेट करने के लिए एक बेस ईयर बनाया गया है।
और सीपीआई का जो बेस ईयर है वो है 2012 और इसको रिलीज करता है CSO, central statistical office. NSSO के अंदर ही।
sir ऊपर वाले को क्या बताया आपने?
हाँ जी,
उन- उनका सेंटर कौन था?
आ, कैसे?
डब्ल्यू बी आई वाले।
2011-12
ये इनका बेस ईयर है और इनका centre
Office of economic adviser.
Office मतलब
office of economic advisory release करता है।
ओके ऑफिस।
और जो सीपीआई है वो करता है सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। ये एनएस एनएसएसओ के अंडर भी आता है, पहले ये था national sample survey of India, अभी सीएसओ करता है इसको। समझ आ गया
हाँ जी।
हरलिन मैम, क्लियर हुआ ये?
हाँ जी।
इसके बाद जो इंपॉर्टेंट टर्म आती है वो आती है जीडीपी डिफ्लेटर। ये टर्म एग्जाम में मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जीडीपी डिफ्लेटर। अब यहाँ से मैं आपको दो टर्म पढ़ाऊँगा साथ में। अभी तक तो आपने GDP factor cost, market cost पढ़ी थी, अब जीडीपी डिफ्लेटर पढ़ो कि ये है क्या। जीडीपी डिफ्लेटर का मतलब हो गया nominal GDP by real GDP into hundred, ये इसका फॉर्मूला है। लेकिन अब बात आती है कि नॉमिनल जीडीपी और रियल जीडीपी क्या होती है। बहुत बेसिक टर्म्स है ये, बहुत बेसिक। नॉमिनल जीडीपी, आपने ऐसा सुना होगा न्यूज़पेपर्स में कि अभी हम ग्रो कर रहे हैं एट परसेंट, हम ग्रो कर रहे हैं नाइन परसेंट, हम ग्रो कर रहे हैं टेन परसेंट, लेकिन जब साल भर का रिजल्ट आता है तो उसमें हम ग्रो कर रहे होते हैं पांच परसेंट, छह परसेंट। ऐसा होता है?
हाँ जी।
ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम कैलकुलेट करते हैं नॉमिनल जीडीपी को, जिसको कैलकुलेट किया जाता है करंट ईयर प्राइसेस में। करंट ईयर कैलकुलेशन जब हो रही है तो उसको कहते हैं नॉमिनल जीडीपी। रियल जीडीपी भी हम बेस ईयर को कैलकुलेट करते हैं, और हमारी जीडीपी कैलकुलेट करने के लिए बेस ईयर कितना है? 2011-12।
ग्यारह।
अभी इसको चेंज करने की बात की जा रही है। तो जब हम करंट ईयर पे प्राइजेस को कैलकुलेट करेंगे, यानी कि कोई चार क्वार्टर होते हैं हमारे, ठीक है, तो मान लीजिए क्वार्टर है जनवरी से लेकर मार्च तक का, तो जनवरी से मार्च के बीच में लास्ट ईयर जितनी Inflation हुई थी और अभी जितनी है उसके बिहाफ पे, या फिर लास्ट ईयर जितनी ग्रोथ हुई थी और अभी कितनी ग्रोथ हुई थी उसके बिहाफ पे जो कैलकुलेट किया जाता है उसको कहते हैं नॉमिनल जीडीपी। लेकिन वही अगर हम जनवरी से मार्च की ग्रोथ को बेस ईयर पे कैलकुलेट करेंगे तो उसको कहते हैं रियल जीडीपी। और जीडीपी डिफ्लेटर क्या होता है? Nominal GDP by real GDP into hundred, कि एक प्रॉपर पूरा कैलकुलेशन के लिए टर्म यूज की जाती है। इसमें हम क्या करते हैं कि जो हमारा रियल प्राइस है और जो हमारा एक नॉमिनल प्राइस है उन दोनों को डिवाइड करते हैं। ये समझ आ गया? ये क्लियर हुआ?
हाँ जी सर। हाँ जी।
अब वो मैम की एक टर्म थी, मैम ने कहा था कि Inflation अगर होती है तो उसका पॉजिटिव भी कुछ रहता है, ऐसा कुछ टर्म थी ना मैम वो, कि ऐसा जरूरी नहीं है कि महँगाई के नेगेटिव इंपैक्ट हो, पॉजिटिव इंपैक्ट भी होते हैं। अब ये बहुत बेसिक कंसेप्ट है, बहुत बेसिक, बहुत ध्यान से समझना इसको। अगर एक पेन पहले पांच रुपए का मिलता था, अब वो आठ रुपए का मिल रहा है, अब पेन हमारी जरूरत है, अगर स्टूडेंट के लिए पेन नहीं होगा तो बात नहीं बनेगी, ऐसा है, हमें खरीदना ही पड़ेगा। तो इस केस में कहा जाता है, देखो पांच रुपए का मिल रहा था, Inflation नहीं थी उस टाइम, लेकिन आठ रुपए का मिल रहा है जब Inflation हुई, और हमें पता है कि जब पांच का था हमें तब भी लेना है और जब आठ का है हम हमें तब भी लेना है। तो इसका मतलब यह है कि हमारी मजबूरी है। तो अगर हम सेम प्रोडक्ट आठ रुपए में खरीद रहे हैं तो ये Inflation के टाइम पे हो रहा है, लेकिन इससे क्या हो रहा है, सरकार को तीन रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। और ये तीन रुपए का प्रॉफिट आप एक तरह से नेशनल लेवल पर लेकर चलो, ये तीन हजार करोड़ का भी हो सकता है।
तो अगर इससे क्या होगा, नॉर्मल पाँच रुपए वाला पेन आठ रुपए में मिल रहा है, तीन परसेंट, तीन जो है वो यहाँ पर रुपए का फायदा हो रहा है। इससे हमें यह भी पता चलता है कि जीडीपी में भी ग्रोथ होगी। पाँच रुपए का पेन ले रहे थे तो हमारी जीडीपी सात परसेंट थी, लेकिन वही पेन आठ रुपए में ले रहे हैं तो हमारी जीडीपी नौ परसेंट हो गई। तो मतलब यहाँ पर भी जीडीपी में ग्रोथ होती है। तो Inflation कहीं ना कहीं जो है वो हमारी जीडीपी में पॉजिटिव जो है वो ग्रोथ रेट को दिखाता है। क्यों? क्योंकि हमें वही सर्विसेज, वही गुड्स एंड सर्विसेज महँगे, ज्यादा पैसों में खरीदने पड़ते हैं। ज्यादा पैसों में खरीदने का मतलब मार्केट में पैसा, और पैसा मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ। लेकिन Inflation होने की वजह से, प्राइसेस हाई होने की वजह से इसको न्यूट्रल शो कर दिया जाता है। जैसे टमाटर है, पचास रुपए के हुए खरीदना तो फिर भी पड़े ना, प्याज महँगा हुआ तो फिर भी खरीदना पड़ा, पेट्रोल महँगा हो रहा है फिर भी खरीदना पड़ रहा है। इससे क्या हो रहा है कि सरकार के पास रेवेन्यू कलेक्शन भी अच्छी हो रही है, क्योंकि वही पेट्रोल अगर चालीस रुपए खरीदना पड़ता था तो सरकार के पास रेवेन्यू कलेक्शन कम होती थी, लेकिन महँगाई में वही पेट्रोल हमें अब सौ रुपए का भी खरीदना पड़ रहा है। तो इससे क्या है, सरकार के पास रेवेन्यू काफी जाता है। I hope ये क्लियर हो गया होगा मैम आपको।
पर सर ऐसा भी तो हो सकता है कि जैसे इनमें कुछ मतलब अ, बाकी जैसे रॉ मटेरियल्स है उन्हीं की कॉस्ट बढ़ गई हो या जिस कारण जो प्राइस है वो बढ़ाया गया।
हाँ तो ऐसा होता है Inflation में अलग अलग टाइप पे जाएँगे। बॉटल नेक Inflation पर हम जब चलते हैं तो हमें पता है क्या होता है कि प्राइस कम हो गया।
हम्म।
बॉटल नेक Inflation मतलब सप्लाई कम होगी, सॉरी प्राइस नहीं, सप्लाई कम होगी। अब जब सप्लाई कम हुई तो जनरली बात है प्राइस हाई होगा। अब खरीदना तो पड़ेगा क्योंकि अम्ब्रेला की जरूरत है,
ठीक है।
बिना खरीदे तो रह नहीं पाएँगे। ठीक है, क्लियर।
हाँ जी।
इसके बाद एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, छोटा सा टॉपिक है, इसको आज हम पढ़ेंगे, फाइव ईयर प्लान्स। तो ये जो प्लानिंग का सिस्टम है, आपको सिर्फ ये याद रखना है कि किस फाइव ईयर प्लान में क्या हुआ, हमने वहाँ पे क्या इनिशिएटिव लिया, उतना याद रखेंगे काफी होगा।
ठीक है, पहला फाइव ईयर प्लान, सबसे पहले तो याद रखना कि जो फाइव ईयर प्लान सिस्टम है इसको हम यूएसएसआर से लेकर आए थे, हमने इसको रशिया से जो है वो अडॉप्ट किया है। रशिया में जो है वो फाइव ईयर प्लान सिस्टम को फॉलो किया जाता है। हर साल इलेक्शन होते हैं, पाँच साल के लिए सरकार बनती है, तो पाँच साल के लिए ही जो है वो फाइव ईयर प्लान को भी जो है वो अडॉप्ट किया गया। और पहला प्लान जो अडॉप्ट किया गया था वो किया गया था 1951 से 56 तक के बीच में। इस टाइम पे जो प्राइम मिनिस्टर थे वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे, और इनका जो इकोनॉमिस्ट थे वो थे के एन राज, मतलब एक यंग इकोनॉमिस्ट थे जिन्होंने ये कहा है कि पहले दो डिकेड में जो इकोनॉमी है वो स्लो चली है। तो एक टर्म तो आपको ये याद रखनी है पहली, कि इस पर्सनैलिटी का नाम याद रखना है कि इसमें क्या हुआ था। तो जब आपको मेंस में लिखने के लिए आता है, ठीक है, वहाँ पर मेंस में आता है कि पहले जो डिकेड था, पहले दो डिकेड थे उसमें हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ कैसी थी, तो हम इस पर्सनैलिटी को कोट कर सकते हैं और हम ये कह सकते हैं कि हम स्लो ग्रो किए हैं। पहले फाइव ईयर प्लान में सब कुछ के ऊपर फोकस किया गया, मतलब थोड़ा सा ये कहा गया कि एग्रीकल्चर सेक्टर भी चाहिए, थोड़ा सा कहा कि डैम्स वगैरह भी कंस्ट्रक्ट करने हैं, जिसमें भाखड़ा नंगल डैम बनाया गया ताकि इरिगेशन की फैसिलिटीज प्रोवाइड की जा सके। और साथ में यहाँ पर यह भी कहा गया कि अगर एग्रीकल्चर करना है तो उसके लिए मशीन होनी चाहिए, बड़ी-बड़ी मशीनें होनी चाहिए। तो यहाँ पर हैवी इंडस्ट्री के ऊपर फोकस किया गया और इसको कहा जाता है हरोड डोमर मॉडल। जो ये पहला प्लान है इसको जो है वो आपको यहाँ पर कहा गया है हरोड डोमर मॉडल। मतलब ये पूरा का पूरा फ्रेमवर्क था जिसके ऊपर ये प्लान बना। तो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान पे कहाँ पे फोकस किया गया है, थोड़ा एग्रीकल्चर के ऊपर, लेकिन ज्यादा हैवी इंडस्ट्री के ऊपर। यहाँ पर यह कहा गया कि अगर हमें एग्रीकल्चर ग्रो करना है तो उस केस में क्या होना चाहिए कि आपके पास हाई मशीनरी होनी चाहिए। इस पर फोकस यहाँ पर किया गया और यहाँ पर इरिगेशन के रिगार्डिंग जो है वो भाखड़ा नंगल डैम जो है वो बनाया गया। टारगेट किया गया था कि हम 2.1% ग्रो करेंगे। हमारा तो टारगेट ही बहुत छोटा था पहली बार यहाँ पे, लेकिन हमने अचीव किया three point six point, sorry, three point six percent. Two point one percent हमने जो है वो टारगेट किया था कि हमें इतना ग्रोथ अचीव करनी है, लेकिन हम लोग कहां पहुँच गए 3.6% पे। Then उसके बाद सेकंड जो फाइव ईयर प्लान था, सेकंड फाइव ईयर प्लान में रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन पे फोकस किया गया।
रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन, ये याद रखना, ये टर्म डायरेक्ट पेपर में पूछी जा सकती है। यहाँ पर यह कहा गया कि हमें रैपिड इंडस्ट्री पर फोकस करना चाहिए, क्योंकि जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान था हमारा, वहाँ पे हमने ये टारगेट तो कर लिया था कि फाइव इंडस्ट्रीज होनी चाहिए, लेकिन हम उसको प्रॉपरली इंप्लीमेंट नहीं कर पाए थे उतना ज्यादा। तो हमने यहाँ, यहाँ पे कहा कि अगर हमें एग्रीकल्चर को और स्ट्रांग बनाना है, हमें जो हमारा ग्रोथ रेट है उसको और पॉजिटिव लेकर जाना है, तो उसके लिए हमें रैपिड इंडस्ट्रियलाइजेशन चाहिए। और इस मॉडल को कहा जाता है, इस प्लान को कहा जाता है पीसी महालनोबिस प्लान, जिसमें स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो यहाँ पे की गई थी। और हमने टारगेट किया था 4.5% ग्रोथ करना, लेकिन जो हम ग्रो किए थे वो 4.27 तक, स्लाइटली कम थे थोड़े से। सेकंड क्लियर हो गया, फर्स्ट सेकंड दोनों क्लियर हो गए, मतलब फोकस कहां जा रहा है, सिर्फ इंडस्ट्री के ऊपर। और आपको मैं काम देता हूं, इसके बाद आपको ना 8 कोर इंडस्ट्रीज के नाम याद करने हैं कल के लिए। जब भी हमारी नेक्स्ट क्लास होगी तो उसके लिए आपको 8 जो कोर इंडस्ट्रीज है उनके नाम याद करना है विद सीक्वेंस की किसका शेयर सबसे ज्यादा कितना है। इसके बाद आता है third, third five year plan में सबसे पहले तो यहां पर क्या हुआ था, इसका ईयर भी याद रखना जरूरी है, 1961 से लेकर 66। इसमें हमने टारगेट ग्रोथ रखी थी 5.6% की, लेकिन हम कितना ग्रो किए, 2.4%। इसका कारण क्या था, हमने दो लड़ाइयां लड़ी, पाकिस्तान और चाइना दो के साथ हमने लड़ाइयां लड़ी। और थर्ड इंपॉर्टेंट कि हमने यहां पर पंचायती इलेक्शन किए थे पहला, दूसरा हमारे पास फूड Inflation थी। जय जवान जय किसान का जो स्लोगन आया था, नारा जो दिया था यहाँ पे लाल बहादुर शास्त्री जी ने, वो इसलिए दिया था कि एक तो हमारे पास फूड स्कार्सिटी थी, हमारे पास फूड नहीं था, क्योंकि हमने पहले दो, उसमें, पहले दो प्लान्स में फोकस किया हैवी इंडस्ट्री पे, एग्रीकल्चर पे कम फोकस किया। तो थर्ड में जब लड़ाई लड़ाई हुई और हमारे पास जो है वो यहां पर सूखा पड़ गया क्योंकि मानसून अच्छा नहीं हुआ था। एक कंसेप्ट और याद रखना कि जब भी भारत के ऊपर चैलेंजेस आए, क्राइसिस आए, तो मानसून ने कभी साथ नहीं दिया। लाइक 1962 में वॉर हुई थी, 1965 में वॉर हुई थी, मानसून बिल्कुल अच्छा नहीं हुआ था। मानसून यानी कि बारिश अच्छी नहीं हुई, बारिश अच्छी नहीं हुई तो मतलब हमारे आधे से ज्यादा जो देश है वो रेनफेड है, बारिश के ऊपर डिपेंड करता है एग्रीकल्चर के लिए। पानी नहीं मिला, पानी नहीं मिला तो drought like conditions, drought like conditions तो मतलब प्रोडक्शन नहीं हुई।
उसके बाद यहाँ पे पॉलिटिकल क्राइसिस भी आ गए, जिसको तीन हॉलिडे प्लान्स भी कहा गया है। 1966 से 7, 68, 69, मतलब Indo Pak war, Indo Sino war, इनकी वजह से जो आपका थर्ड फाइव ईयर प्लान था वो प्रॉपर वर्क नहीं कर पाया। और फिर ये माना गया कि five year plan system work नहीं करेगा, तो एक एक साल की प्लानिंग की गई, जिसको कहते हैं हॉलीडे प्लान। तीन हॉलीडे प्लान आए थे। ये पूछा जाता है पेपर में, और ये याद रखना 1966 से लेकर 69, 67, 68, 69, तीन साल, एक एक साल की प्लानिंग हमने की, जिसको कहते हैं प्लान हॉलीडेज या हॉलीडे प्लान्स। फिर उसके बाद आता है फोर्थ फाइव ईयर प्लान। अब एक चीज और समझना, जब हमें पता चल गया कि इंडस्ट्री से ज्यादा, कोर इंडस्ट्री से ज्यादा हमें चाहिए फूड, तो थर्ड फाइव ईयर प्लान में यहां पर ग्रीन रेवोल्यूशन आया था 1966 में। 1960s में we plan green revolution, जिसमें कौन थे हमारे जो ग्रीन रेवोल्यूशन के father, father of green revolution in India,
M S Swaminathan.
M S Swaminathan. इन्होंने मैक्सिको की हेल्प से हाई यील्ड वैरायटीज को इंट्रोड्यूस किया, जिसकी वजह से नॉर्दर्न इंडिया में जब इसको इंट्रोड्यूस किया गया था, भारत विद इन टू डिकेड्स जो है वो सरप्लस प्रोडक्शन में पहुंच गया। तो ये बेसिक प्लान यहां पर लेकर आए थे। फिर उसके बाद तीन हॉलीडे प्लान, और नेक्स्ट उसके बाद फोर्थ जो फाइव ईयर प्लान आता है वो आता है 1969 से लेकर 74। इस टाइम पे इंदिरा गांधी जी प्राइम मिनिस्टर थे, और इंदिरा गांधी जी यहां पर फॉर्मूला लेकर आए थे गरीबी हटाओ। ये पूछा जाता है गरीबी हटाओ का जो फॉर्मूला था वो कौन से फाइव ईयर प्लान में आया है, तो ये फोर्थ फाइव ईयर प्लान में आया था। और इन्होंने कहा यहां पे गरीबी हटाओ। अब क्यों गरीबी हटाओ कंसेप्ट आ गया? हमने कहा, हमने हैवी इंडस्ट्री पे फोकस कर लिया, हमने एग्रीकल्चर भी दे दिया, हमने एग्रीकल्चर मतलब हाई यील्ड वैरायटीज की ग्रीन रेवोल्यूशन के थ्रू अब जो है वो फार्मर भी ग्रो करने लगे, तो अब बाकी किसानों का भी भला होने लग गया, अब बचते थे गरीब लोग। तो इंदिरा गांधी जी यहां पर फॉर्मूला लेकर आई गरीबी हटाओ, प्लस यहां पे जो आपका ग्रीन रेवोल्यूशन था उसको बूस्ट किया, नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक, चौदह बैंकों को यहां पर नेशनलाइज किया गया था, और एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया था जिसको कहा गया ड्रफ प्रोन एरिया प्रोग्राम। इन्होंने कहा कि जो आपका ये महंगाई है इसको एड्रेस करने के लिए, या फिर ये जो ड्रफ जो कंडीशन रेज हो रही है ड्यू टू the मानसून, इसको एड्रेस करने के लिए यहाँ पर यह प्रोग्राम जो है वो लॉन्च किया गया था सरकार ने। लेकिन 1971 की वॉर, हमने टारगेट तो किया था 5.6 परसेंट ग्रो करना, लेकिन हम ग्रो कर पाए 3.3 परसेंट। क्यों? हमारे भी होगी लड़ाई दोबारा से पाकिस्तान के साथ, इंडो पाकिस्तान वॉर और बांग्लादेश बन गया। इतने सारे रिफ्यूजीज आए, क्राइसिस आए, सरकार इन सब में बिजी रही, तो ये जो अचीव अचीवमेंट थी, जो जो कि टारगेट थे हमारे, ये उतने अचीव नहीं हो पाए। उसके बाद आता है फिफ्थ फाइव ईयर प्लान। अब हमने बात की गरीबी हटाओ की, तो हमने पहले ऑप्शन लिया एग्रीकल्चर का, दूसरे में हमने कहा कि भाई अगर गरीबी हटानी है तो एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करो, जनरेट एम्प्लॉयमेंट। तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का फोकस यहाँ पर किया गया। प्लस साथ में 1972 में हुआ था रामसर कन्वेंशन, वेटलैंड्स को प्रोटेक्ट करने का भी हमने यहाँ पर जो है इससे पहले डिसीजन लिया। मीनवाइल क्या हुआ, 1975 में लग गई इमरजेंसी, इंदिरा गांधी जी ने इमरजेंसी लगा दी, दो साल के लिए लग गई 1975 से 97 1977, जिसकी वजह से जो ये एम्प्लॉयमेंट थी ये भी गई, पॉवर्टी एलिवेशन का जो नारा था ये भी गया, जो हमने टारगेट्स रखे थे वो नहीं अचीव हो पाए। मीनवाइल क्या हुआ, 1978 में नई सरकार बन गई, मोरारजी देसाई की सरकार बनी। उन्होंने सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स भी किए, लेकिन उन्होंने कमीशन अपॉइंट कर दिया था बैकवर्ड क्लासेस के लिए, मंडल कमीशन। इसके बाद यहाँ पे रोलिंग प्लान आए हैं 1978 से लेकर 80 के बीच में, यहाँ पर रोलिंग प्लान आए हैं, जिसमें बेसिकली ये जनता सरकार इसको लेकर आई थी, वो उन्होंने ये फाइव ईयर प्लान सिस्टम पे जो है वो फोकस नहीं किया। दो साल में उनकी सरकार भी चली गई। अगेन उसके बाद नेक्स्ट आ गया सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान 1980 से लेकर 85, ये ईयर याद रखने बहुत जरूरी है। रोलिंग प्लान एक पहले आया था हॉलिडे प्लान, कब से कब के बीच में आया था हॉलिडे प्लान?
66 to 69।
66 to 69। और जो सेकंड हो गया यहाँ पर ये हो गया हमारा रोलिंग रोलिंग प्लान, ये हो गया 78 से लेकर 80 के बीच में। Then उसके बाद सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान आया जिसमें 80 टू 85, इसको कहा जाता है सेकंड ग्रीन रेवोल्यूशन की फेज।
Phase of second green revolution, जो ग्रीन रेवोल्यूशन पहले नॉर्दर्न स्टेट्स में इंट्रोड्यूस हुआ था, अब उसको ईस्टर्न स्टेट्स में जो है वो एक्सपैंड कर दिया। Expansion toward Bihar, West Bengal side, यानी कि ईस्टर्न यूपी वाली साइड में। साथ में यहाँ पर इकोनॉमिक लिबरेशन की बात की गई। एक फैक्ट था यहाँ पर समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो यहाँ पर कहा गया कि जो रूरल एरियाज है उसकी डेवलपमेंट होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं पंचायती राज का सिस्टम भी साथ साथ में चला था। हमने कमेटीज पढ़ी है ना, इस टाइम पे बनी है 80, 85, 86 में कमेटीज बनी थी,
हाँ जी।
तो वो कमेटीज भी चली थी, तो मतलब रूरल डेवलपमेंट की बात की जा रही थी। तो यहाँ पर नाबार्ड बनाए 1982। हमने टारगेट किया था ग्रो करना 5.2 परसेंट, लेकिन ग्रो किया 5.7 परसेंट। क्यों? एक तो जो एग्रीकल्चर था उसको एक्सपेंड किया ईस्टर्न रीजन में। सेकंड, हमने यहाँ पर फैमिली प्लानिंग को भी इंट्रोड्यूस किया, क्योंकि 1950 से लेकर उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर इक्यासी के बीच तक हमारी पॉपुलेशन डबल हो गई थी, तो मतलब फैमिली प्लानिंग को हमने इंट्रोड्यूस किया, एग्रीकल्चर को एक्सपैंड किया। पहले कितने बैंक नेशनलाइज किए थे,
चौदह।
अब और किए, और टोटल आई थिंक 20 या 19 है, छह और किए नेशनलाइज नेशनलाइजेशन हुई यहाँ पर बैंक्स की, और टोटल 20 के अराउंड शायद है। इसको एक बार कंफर्म कर लेना, 20 या 19 दोनों में से कोई एक होगा। देन इसके बाद यहाँ पर 1984 में क्या हुआ था, operation blue star,
right हुए थे।
Indira Gandhi की डेथ।
हाँ जी।
operation blue star.
Yes sir.
हाँ जी।
हम सिर्फ टू द पॉइंट पढ़ेंगे इसको। ऑपरेशन ब्लू स्टार, देन उसके बाद सेवंथ फाइव ईयर प्लान आया 85 से लेकर 90 के बीच में। प्राइम मिनिस्टर कौन? राजीव गांधी जी। 400 पार, अराउंड 400 की मेजॉरिटी थी यहाँ पर सरकार के पास। इन्होंने फोकस किया प्रोडक्टिविटी लेवल पर with the use of technology. इन्होंने कहा कि टेक्नोलॉजी को भाई साथ में लेकर जाओ प्रोडक्टिविटी के लिए। तो मतलब क्या है, इन्होंने कहा इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना, फूड ग्रेन्स की प्रोडक्शन को इंक्रीज करना, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना। और यहाँ पर जो है वो इन्होंने कहा था कि अगर मैं ऊपर से दस रुपए देता हूँ तो वो नीचे तक तो है वो एक रुपए पहुँचता है। यहाँ पर टारगेट रखा गया एक तरह से कि हमें ग्रो करना है। एंटी पोवर्टी प्रोग्राम्स यहाँ पर शुरू किए गए, मॉडर्न टेक्नोलॉजी को जो अडॉप्ट करने वाला सिस्टम था वो यहाँ पर शुरू किया गया, और कहीं ना कहीं ये कोशिश की गई कि इकोनॉमी को इंडिपेंडेंट बनाना है। उसके बाद अगेन दो एनुअल प्लान आते हैं 1990 से लेकर 1992 तक, और ये तब आते हैं जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होती है, बीच में सरकारें बदलती है।
जैसे eighth five year plan introduce नहीं हुआ था 1990 में, क्योंकि सरकार बदल गई थी। सिमिलर उसके बाद दो एनुअल प्लान यहाँ पर आए, लेकिन जो एट्थ फाइव ईयर प्लान जब 1992 में इंट्रोड्यूस हुआ तो यहाँ पर हमने किए रिफॉर्म्स, जिसको बोलते हैं एलपीजी। हमने अपनी इकोनॉमी को ओपन किया।
Yes sir.
अब आपको एक फैक्ट समझाता हूँ यहाँ पर। 1951 से लेकर 1991 तक पूरे फाइव ईयर प्लान हम पढ़, मतलब हमने अभी तक यहाँ तक Cover कर दिए हैं, और इन फाइव ईयर प्लान में हमने फॉलो किया था इनवर्ड लुकिंग ग्रोथ। हमने कहा था कि हम अपनी इकोनॉमी को क्लोज रखेंगे। अभी तक हमने ऐसा नहीं पढ़ा कि हमने फॉरेन इन्वेस्टमेंट की, हमने जो है वो किसी सरकार को, किसी देश को कहा कि आप हमारे पास इन्वेस्ट करो, लेकिन और इसको कहा जाता है इनवर्ड लुकिंग इकोनॉमी, और इसको हिंदू ग्रोथ रेट भी कहा गया है। Then उसके बाद 1992 में हमने किए रिफॉर्म्स, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, जिसको कहा जाता है एलपीजी, यानी कि लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन। हमने टारगेट सेट किया था 5.6 ग्रो का, लेकिन हमने ग्रो किया 6.8 परसेंट। किसी को याद है इस टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर कौन था?
सर हाँ जी वो थे डॉक्टर मनमोहन सिंह शायद।
डॉक्टर मनमोहन सिंह जो है वो यहाँ पर जो है वो इस टाइम पे फाइनेंस मिनिस्ट्री थे, जिन्होंने रिफॉर्म्स किए। Then उसके बाद अब हम बात कर रहे हैं हमारी इकोनॉमी को ओपन करने का।
हाँ जी।
इपो, ओ, ओ, मतलब हमारी इकोनॉमी ओपन होगी, पॉपुलेशन कंट्रोल करेंगे, रिड्यूस करेंगे पॉवर्टी को और एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेंगे। जब इकोनॉमी ओपन हुई तो जनरली सी बात है इन्वेस्टमेंट हुई, इन्वेस्टमेंट हुई तो जॉब क्रिएशन यानी कि एम्प्लॉयमेंट हुई, एम्प्लॉयमेंट हुई तो इकोनॉमिक ग्रोथ होगी। और ये यहाँ पर शो भी कर दिया कि हमने 6.8 परसेंट जितना हम अभी ग्रो कर रहे हैं उतना हम 1991 में ग्रो कर रहे थे, 1992 में ग्रो कर रहे थे। फिर उसके बाद यहाँ पे आया ninth five year plan. Ninth five year plan आता है 1997 से लेकर 2002 के बीच में। इस टाइम पे जो प्राइम मिनिस्टर थे वो थे अटल बिहारी वाजपेयी जी। इन्होंने पॉवर्टी एलिमिनेशन जो आपका एलिमिनेशन है उसका प्रोग्राम यहाँ पर फोकस किया, उसके ऊपर इन्होंने रिफॉर्म्स किए और भारत को यहाँ पर इन्होंने बनाया न्यूक्लियर पावर स्टेट। पॉलिटिक की लैंग्वेज में स्टेट यानी कि देश, न्यूक्लियर पावर कंट्री जो है वो भारत बना। 1998 1999 ऑपरेशन शक्ति। इससे पहले वाला जो ऑपरेशन था 1974 का वो था स्माइलिंग बुद्धा, और यहाँ पर हमने जो है वो ऑपरेशन शक्ति जो है वो लॉन्च किया था। पोखरन में जो है वो हमारी न्यूक्लियर टेस्ट रेंज, वहाँ पर हमने सेकंड टाइम जो है वो टेस्ट कंडक्ट किया था।
एक बार ऑपरेशन को कंफर्म कर लेना कि यही है एग्जैक्ट, क्योंकि मेरे माइंड से स्किप कर भी सकता है, बट अप्रॉक्सीमेट मैक्सिमम चांसेस यही होने के हैं। इसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे 1999 में एक इवेंट हुआ है, मतलब इवेंट ही कहेंगे हम, हम इसे, लेकिन 1990 में एक बहुत बड़ा चैलेंज जो है वो भारत के लिए आया। वो क्या था? कारगिल वॉर। ये जो कारगिल वॉर हुई और इसके रिगार्डिंग जो ऑपरेशन लॉन्च किया गया था उसका नाम क्या था? करंट अफेयर अभी तो पढ़ा है, 26 जुलाई को तो हुआ था कारगिल विजय दिवस। क्या नाम था ऑपरेशन का? अब तो मैंने हिंट भी दे दिया,
सर विजय।
ऑपरेशन विजय। तभी <laughs> तभी तो ऑपरेशन वो सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है।
हाँ जी सर।
Then उसके बाद आता है टेंथ फाइव ईयर प्लान। अब यहाँ से क्वेश्चन बनता है एग्जाम में। कैसे बनता है? क्योंकि अब हम पहुँच गए हैं एक मॉडर्न ग्लोबल ग्लोबलाइजेशन में, ठीक है, मतलब हम एक मॉडर्न वर्ल्ड में पहुँच चुके हैं, फेज ऑफ ग्लोबलाइजेशन यहाँ पे चल रही है। तो यहाँ पे जो टारगेट रखा गया था वो रखा गया था, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझना इसको, टर्म ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंक्लूसिव एंड इक्विटेबल डेवलपमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंक्लूसिव एंड इक्विटेबल डेवलपमेंट का यहाँ पर थीम थी, जिसमें हमने कहा था कि ग्रोथ रेट 8.7 पर, eight, eight one, eight point one percent होगा, लेकिन हमारी एक्चुअल ग्रोथ कितनी थी? 7.6%, आज से बहुत ज्यादा। इवन आप मानोगे नहीं कि 2088 में जब क्राइसिस चल रहे थे वर्ल्ड में, उस टाइम पे भारत पॉजिटिव ग्रोथ शो कर रहा था, भारत को इतना नुकसान नहीं हुआ था। Then उसके बाद इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान आता है 2007 से लेकर 2012 के बीच में। यहाँ पर हमने बात की है rapid and more inclusive growth including sustainability, environmental sustainability and reduction in gender inequality. देखो अभी तक हमने नहीं बात की थी कहीं पे भी जेंडर इनइक्वालिटी की, तो मतलब ये टर्म यहाँ पर रेज हो गई। नेक्स्ट जो फाइव ईयर प्लान आता है लास्ट
सर इसमें टेंथ फाइव ईयर में नोट्स में आपके ये देखो ऊपर लिखा नहीं हुआ sir, it is also emphasize reducing gender gaps.
Gender gaps,
जो मेजर्स हैं वो इलेवेंथ में लिए गए।
एग्जैक्टली क्या होता है कि ये दो सरकारें सेम थी,
ओके।
2004 से लेकर 14 तक सरकार सेम थी, ठीक है। अब क्या होता है कि वहाँ पर वो एक कॉर्नर में पड़े थे, यहाँ पर हाईलाइट हो गए हैं। मेन काम है इनइक्वालिटी को एड्रेस करना, जेंडर इनइक्वालिटी को।
पहले हमारा जो फोकस था वो इंक्लूसिव और इक्विटेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करना था, लेकिन अभी हमने कहा rapid and more inclusive, more inclusive को बताने के लिए हमें जो पहले कॉर्नर में पड़ा था उसको मेन स्ट्रीम पे लाना है। हमने कहा कि जेंडर जस्टिस होगी, जेंडर इनइक्वालिटी को एड्रेस किया जाएगा। क्लियर हुआ?
हम्म, yes sir.
Then उसके बाद आता है twelfth twelfth five year plan में हमने बात की faster, more inclusive and sustainable growth. अब क्लियर, ऐसा नहीं है इससे पहले सस्टेनेबल की बात नहीं की गई होगी, कहां पे की गई होगी, लेकिन क्लियरली मेंशन जो है वो ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में किया गया। हमने कहा faster, more inclusive and sustainable growth, जिसमें टारगेट था नाइन परसेंट का, लेकिन ग्रो किया एट परसेंट। तो मतलब 2014 तक जो हमारी ग्रोथ थी वो एट परसेंट के अराउंड थी अप्रॉक्सीमेट, जिससे अभी वो कितनी हो गई है सिक्स टू सेवन परसेंट के बीच में। तो हमारी ग्रोथ रेट कम हुआ है। इसके बाद में और जितने मेजर्स थे ना छोटे छोटे, लाइक पॉवर्टी एलिवेशन, एलिमिनेशन, या फिर अगर हम बात करें बेसिक जो थे कि एजुकेशन देनी है सबको, ठीक है, और सबको राइट्स प्रोटेक्ट करने हैं, वो सब चलते रहेंगे साथ साथ में, वो हर प्लान में इंक्लूड होते हैं, बेसिक है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट है, जिस तरह से क्वेश्चन बन सकता है, वो सब हमने डिस्कस कर लिया। ये थी हमारी क्लास सेकंड इकोनॉमी की। इसके बाद एक या दो क्लासेस और बचती है, फिर हमारी इकोनॉमी अप्रॉक्सीमेट खत्म।